सब्सक्राइब कीजिए Smartphonekey चैनल को और बेल आइकन को दबाइए सबसे पहले लेटेस्ट वीडियो देखने के लिए।
हेलो दोस्तों, Smartphonekey चैनल में मैं आपका करता हूं दोस्तों स्वागत। दोस्तों, यदि आपका uco bank में अकाउंट है और अभी तक आपने किसी को नॉमिनेट या फिर कहें आपने अभी तक किसी को अपने अकाउंट को नॉमिनी नहीं बनाया है, तो आप जानना चाहते हैं कि uco bank का Nomination form कैसे भरते हैं, तो अभी की वीडियो में मैं आपको यही बताने वाला हूं कि कैसे आप uco bank का Nomination form भर सकते हैं। वीडियो शुरू करने से पहले यदि आपको आई वीडियो पसंद तो लाइक ज़रूर कर देना, दोस्तों के साथ शेयर कर देना इस वीडियो को। और अभी तक आपने सब्सक्राइब नहीं किया है Smartphonekey चैनल को तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर देना Smartphonekey चैनल को, साथ ही घंटे को भी दबा देना आने वाली हर लेटेस्ट वीडियो की जानकारी के लिए। तो चलिए बिना देरी करते हुए वीडियो को शुरू करते हैं। सबसे पहले जो है यहाँ जो है आपको अपना नेम यहाँ लिख देना है। नेम लिख देने के बाद यहाँ आप लिखा हुआ पढ़ सकते हैं, nominate the following person to whom in the event of my death the amount of the deposit particulars whereof are given below may be return by UCO bank. आपके uco bank के जिस ब्रांच में आपका अकाउंट है उस ब्रांच का यहाँ आपको नेम लिख देना होगा। इसके बाद आप नीचे आएंगे तो यहाँ आप जो लिखा हुआ पढ़ सकते हैं नॉमिनी। इस पोर्शन में जो है आपको नॉमिनी की डिटेल भरनी है। यहाँ आप लिखा हुआ पढ़ सकते हैं नेम, यहाँ जो है नॉमिनी का नेम लिखना है। मैं आपको बता दूं यदि आपका कुछ हो जाएगा और यहाँ आप जिसका नेम लिख रहे हैं तो आपके जो अकाउंट में जो बैलेंस होगा, जो भी धनराशि होगी जिसका आप यहाँ नेम लिख रहे हैं वो धनराशि इनको मिलेंगे यदि आपको कुछ हो जाता है तो। तो यहाँ जो है नॉमिनी का नेम यहाँ लिख देना है। फिर नॉमिनी जहाँ रहता है वो एड्रेस यहाँ आपको लिख देना होगा। फिर आपने जिसका यहाँ नेम लिखा है उसका आपका रिलेशनशिप में क्या लगता है तो वो यहाँ आपको लिख देना होगा। उसके बाद आप यहाँ लिखा हुआ पढ़ सकते हैं एज, नॉमिनी की एज क्या है वो यहाँ आपको लिख देनी होगी। इसके बाद आपको नीचे आ जाना है। मैं आपको एक बात बताना चाहूँगा, ये सेकंड कॉलम उन लोगों को ही भरना है जो नॉमिनी की उम्र 18 साल से कम की है, तो ये सेकंड कॉलम भरना उनको बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। यदि नॉमिनी की उम्र 18 साल से ऊपर की है तो आपको ये सेकंड कॉलम बिल्कुल नहीं भरना है। और मैं एक बात और बताना चाहूँगा कि नॉमिनी की उम्र 18 साल से कम की है तो यहाँ जो है आपको एक और जने को अपॉइंट करना होगा। इसके बाद आप नीचे आएंगे, यहाँ आप लिखा हुआ पढ़ सकते हैं signature thumb impression of depositor. तो यहाँ जो है आपको अपने सिग्नेचर यहाँ कर देने हैं। यहाँ जो है आपको अपना प्लेस यहाँ लिख देना है और आप जिस दिन इस फॉर्म को बैंक में जमा कराएंगे उस दिन की डेट यहाँ आपको लिख देनी होगी। और इसके बाद जब आप नीचे आएंगे तो मैं आपको एक और बात बताना चाहूँगा कि नॉमिनी की उम्र 18 साल से कम की है तो यहाँ जो है विटनेस की भी ज़रूरत पड़ेगी। यदि नॉमिनी की उम्र 18 साल से ऊपर की है तो आपको ये नीचे का कॉलम बिल्कुल नहीं भरना है। ये सारी चीज़ें आप भर देंगे तो आपको इस फॉर्म में और कुछ नहीं भरना है। आशा है दोस्तों अभी की वीडियो में मैंने आपको जो भी जानकारी दी है आपको पसंद आई होगी। वीडियो आयो पसंद तो लाइक ज़रूर कर देना, दोस्तों के साथ शेयर कर देना इस वीडियो को। और अभी तक आपने सब्सक्राइब नहीं किया है Smartphonekey चैनल को तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर देना Smartphonekey चैनल को, साथ ही घंटे को भी दबा देना आने वाली हर लेटेस्ट वीडियो की जानकारी के लिए। तो अभी की वीडियो में इतना ही। वीडियो देखने के लिए धन्यवाद।